हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel Gopal study studio में। पहले तो दोस्तों आप सभी लोगों को होली की ढेरों बधाइयाँ। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं preventive maintenance के बारे में, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट पार्ट होता है किसी भी मेंटेनेंस डिपार्टमेंट के लिए, जब भी कोई मशीन का हमें मेंटेनेंस करना होता है। तो दोस्तों आज के सेशन में हम कवर करेंगे preventive maintenance क्या होता है, preventive maintenance कितने टाइप का होता है, preventive maintenance की प्लानिंग किस तरीके से की जाती है, प्रिवेंटिव सिस्टम कैसे काम करता है, preventive maintenance के एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस और extended equipment life and equipment up time with the help of preventive maintenance. तो दोस्तों वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा ताकि आपको पूरा preventive maintenance में क्या-क्या चीजें हम करते हैं वो सब चीजें पूरी तरीके से समझ में आ जाए। तो सबसे पहले बात करते हैं कि preventive maintenance क्या होता है। तो दोस्तों प्रिवेंटिव वर्ड यहाँ पे आप देख सकते हैं, प्रिवेंटिव का मतलब होता है कि प्रिवेंट करना फेलियर से। तो ऐसा मेंटेनेंस जो कि प्रिवेंट करता है फेलियर के आने को, तो उसको हम बोलते हैं preventive maintenance. या फिर ऐसा भी बोल सकते हैं दोस्तों कि अगर फेलियर को रोकना है तो हमें preventive maintenance करना होगा। तो यहाँ पे preventive maintenance में नॉर्मली हम कुछ चीजें प्लान करते हैं, जैसे कि इंस्पेक्शन। इसमें हम इंस्पेक्शन करते हैं इक्विपमेंट के पैरामीटर्स का कि वो ओके हैं या नहीं है, जैसे कि करंट, जैसे कि हम मोटर का करंट चेक करते हैं, रेजिस्टेंस चेक करते हैं, या फिर अन्य चीजें भी प्लान इसमें कर सकते हैं, लाइक टाइटनिंग कि कोई भी स्क्रूज हैं, हमारे जो फास्टनर्स हैं वो प्रॉपरली टाइटनिंग उनकी है या नहीं है, ये इंस्पेक्ट करते हैं। एडजस्टमेंट करते हैं, सपोज कुछ फाइन लिमिट स्विच हैं, यहाँ पे सेंसर्स हैं, उनकी सेटिंग कुछ डिस्टर्ब हो गई है तो वो हम दोबारा से एडजस्ट करते हैं। लुब्रिकेशन, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है। कोई भी स्लाइड वेज हैं, बॉल स्क्रू है या कोई भी मूविंग पार्ट्स है जहां पे भी ग्रीजिंग या ऑयलिंग लुब्रिकेशन हो रहा है तो वो सब चीजें इंस्पेक्ट करते हैं। इसके अलावा भी कई चीजें हम प्लान करते हैं, जैसे क्लीनिंग ऑफ इक्विपमेंट, और भी कई चीजें हम इसमें प्लान कर सकते हैं जिससे भी हम उस इक्विपमेंट का फेलियर को प्रिवेंट कर सकें। तो दोस्तों अगर पूरे मेंटेनेंस की बात करें तो मेंटेनेंस के कई टाइप होते हैं। मेंटेनेंस जो भी हम करते हैं, या तो preventive maintenance, predictive maintenance, breakdown maintenance या फिर रिलायबिलिटी सेंटर मेंटेनेंस। तो ये मेजर मेजर टाइप्स होते हैं जो भी हम मेंटेनेंस प्लान करते हैं। और अगर preventive maintenance की स्पेशली बात करूं तो उसमें आता है टाइम बेस्ड मेंटेनेंस, जैसे कि हम उसको टाइम बेस्ड कुछ भी रिप्लेसमेंट करना है, जैसे कि मैंने बताया कि आपको हाइड्रोलिक टैंक में फिल्टर चेंज करना है हमें, या फिर कोई भी ऐसी चीज जो हमें टाइम बेस पे करनी होती है। आता है परफॉर्मेंस बेस्ड, कि मतलब अगर कोई भी इक्विपमेंट कोई भी जो पैरामीटर है वो किस तरीके से परफॉर्म कर रहे हैं, तो परफॉर्मेंस अगर उनकी खराब है तो उसके बेस पे भी हम मेंटेनेंस कर सकते हैं। तीसरा होता है कंडीशन बेस्ड। कंडीशन बेस में कंडीशन जब भी हम इंस्पेक्शन कर रहे होते हैं और कंडीशन उसकी आ, हमें सही नहीं लगती है या कंडीशन हमें कुछ डिटोरेट होती हुई दिखती है तो वहाँ पे जो भी हम मेंटेनेंस उसको प्लान करते हैं वो कंडीशन बेस्ड मेंटेनेंस होता है। दोस्तों आप बात करते हैं कि preventive maintenance की प्लानिंग किस तरीके से की जाती है। तो preventive maintenance की प्लानिंग करने के लिए सबसे पहले क्रिएट की जाती है इक्विपमेंट की लिस्ट, जिसमें सभी इक्विपमेंट हमारे सम्मिलित होते हैं। मतलब कि सारे इक्विपमेंट की हम पहले लिस्ट बना लेते हैं। उसके बाद इक्विपमेंट जो भी हमें पीएम के लिए सिलेक्ट करने हैं वो हम सिलेक्शन करते हैं। वो बेस्ड ऑन प्रोडक्टिविटी, क्रिटिकलिटी या कुछ अन्य तरीकों से भी आप उस इक्विपमेंट का पीएम करना है या नहीं करना है, ये सब चीज़ें सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद जिन भी इक्विपमेंट का हमें पीएम करना है उसकी बनाते हैं इक्विपमेंट की हम पीएम की टास्क लिस्ट, जिसमें हम डिफरेंट पॉइंट उस इक्विपमेंट के लिए ऐड करते हैं। जैसे कि कोई इक्विपमेंट है उसमें हमें लुब्रिकेशन चेक करना है या फिर मोटर का करंट चेक करना है या ग्रीजिंग किसी एक्सिस की चेक करनी है या मोटर के कनेक्शन टाइटनिंग करना है, तो ये सब चीज़ें हम preventive maintenance में उसकी टास्क लिस्ट को जनरेट करते हैं। उसके बाद उसकी फ्रीक्वेंसी भी डिसाइड करते हैं, जैसे कि कौन से पॉइंट को हमें आ, किस फ्रीक्वेंसी बेस पे करना है। जैसे लुब्रिकेशन इंस्पेक्शन करना है तो वो तीन महीने में करना है, हर तीन महीने में करना है या हर मंथली करना है, तो वो सब चीज़ें फिर फ्रीक्वेंसी डिसाइड की जाती है। इस पर हमारे एक्सपीरियंस या फिर वहाँ पे जो भी रिकमेंड किया जाता है मशीन मैन्युफैक्चरर द्वारा, तो उस हिसाब से हम फ्रीक्वेंसी को यहाँ पे फिक्स करते हैं। बाद में उसको रिवाइज भी कर सकते हैं based on our observation, but starting में हमें बेस्ड ऑन एक्सपीरियंस या बेस्ड ऑन ओईएम का जो मैनुअल कहता है उसके बेस पे हम ये फ्रीक्वेंसी डिसाइड करते हैं। वो फ्रीक्वेंसी मंथली हो सकती है, क्वार्टरली हो सकती है, हाफ ईयरली हो सकती है, ईयरली हो सकती है। उसके बाद बात करते हैं कि preventive maintenance में काम कैसे करते हैं हम, कि स्टार्टिंग में जैसे कि सबसे पहले इसमें task list schedule by software, मतलब कि जो भी टास्क लिस्ट हमने बनाई है वो शेड्यूल की जाती है सॉफ्टवेयर द्वारा। जैसे कि हमने सपोज ये सारे पॉइंट हमने जब डाल दिए जाते हैं, अपलोड कर दी जाती है सॉफ्टवेयर के अंदर ये टास्क लिस्ट को, तो वहाँ पे जब हम फ्रीक्वेंसी दे देते हैं कि कब कब ये पॉइंट आएँगे, तो उसके बेस्ड ऑन जो भी हम फ्रीक्वेंसी देते हैं तो सॉफ्टवेयर हमारा ये जो टास्क लिस्ट को जनरेट करता है। टास्क लिस्ट जनरेट होने के बाद ये शेड्यूल जैसे ही होती हैं तो उनको हमें उस टाइम पे जिस जिस दिन के लिए वो शेड्यूल रहती है उससे पहले हमें उनको डाउनलोड करके रखना होता है। डाउनलोड कर लेते हैं। उसके बाद जब लिस्ट डाउनलोड हो जाती है तो जिस दिन भी उनका पीएम का डेट रहता है तो उसके अकॉर्डिंगली हमें पीएम को परफॉर्म करना होता है। टास्क लिस्ट को हाथ में लेके हमें मशीन पे जाके उन सारे टास्क को चेक करना होता है, सारे टास्क को परफॉर्म करना होता है और अपनी ऑब्जर्वेशन वहाँ पे लिखनी होती है कि क्या हमें किस पॉइंट की ऑब्जर्वेशन मिली। जैसे कि सपोज आपने लुब्रिकेशन चेक किया और लुब्रिकेशन का चेकिंग का एक पॉइंट है, तो वहाँ पे आपको ऑब्जर्वेशन लिखनी होती है कि आपको क्या मिला, सपोज सारा ओके मिला या कुछ कार्टेजेस ब्लॉक मिले या आ, किस तरीके से, तो वो आपको वहाँ पे अपने रिमार्क देने होते हैं। फिर जो भी आपने जो भी वहाँ पे सब ऑब्जर्वेशन आपकी लिखी हुई है, उसको दोबारा से सॉफ्टवेयर में डाल के वो आपको वर्क ऑर्डर क्लोज करना होता है। तो इस तरीके से पीएम पूरा कंप्लीट होता है। सबसे पहले टास्क लिस्ट निकाली जाती है, डाउनलोड की जाती है, परफॉर्म किया जाता है पीएम, फिर उसको वर्क ऑर्डर क्लोज किया जाता है। तो इस तरीके से हमारा पूरा सिस्टम काम करता है। अगर हम सॉफ्टवेयर में काम करते हैं, जैसे कि नॉर्मली एसएपी इसके लिए यूज किया जाता है, जो कोई अन्य सॉफ्टवेयर भी आप इसके लिए यूज कर सकते हैं। अब बात करते हैं preventive maintenance के एडवांटेजेस के बारे में। तो preventive maintenance के कई एडवांटेजेस होते हैं, जैसे कि सेव मनी। मनी बचती है इससे। कैसे मनी बचती है? क्योंकि हम कॉस्टली जो भी हमारे रिपेयर्स होते हैं उसको प्रिवेंट कर सकते हैं। क्योंकि क्या होता है कि जब आप preventive maintenance प्लान करते हैं तो आप मेजर फेलियर को रोक सकते हैं, मेजर ब्रेकडाउन को रोक सकते हैं। तो जाहिर सी बात है अगर कोई मेजर फेलियर होगा तो आपके मेजर पार्ट फेल हो सकते हैं, ज़्यादा टाइम लग सकता है, प्रोडक्टिविटी लॉस हो सकता है। तो यहाँ पे सबसे पहले हमारा हम कॉस्टली रिपेयर को यहाँ पे प्रिवेंट कर रहे हैं, यूटिलिटी कॉस्ट बचा रहे हैं। अगर बड़ा ब्रेकडाउन होगा तो वहाँ पे बिजली और ये सब चीज़ें भी एक्स्ट्रा लगेंगी, क्योंकि आपका पूरा लाइन स्टॉप हो सकता है उससे। उसके बाद ऑपरेटिंग कॉस्ट भी हमारी कम हो जाती है। उसके बाद आता है एनर्जी सेविंग। अगर preventive maintenance हम अच्छे से करेंगे तो एफिशिएंसी बढ़ेगी, रिलायबिलिटी बढ़ेगी इक्विपमेंट की, और रिलायबिलिटी बढ़ेगी तो उस इक्विपमेंट के साथ साथ बाकी इक्विपमेंट का भी एनर्जी कंजप्शन रिड्यूस होगा, क्योंकि वहां पर आइडल वर्किंग कम से कम होगी। उसके बाद आता है मोर मेंटेनेंस लेस रिपेयर। तो इसमें हम जैसे preventive maintenance करते हैं तो हम रिपेयरिंग पे कम फोकस कर रहे हैं, मेंटेनेंस पे ज़्यादा। क्या क्योंकि क्या हो रहा है कि हमें आ, अगर हम पहले ही प्रिवेंट कर देंगे चीज़ों को, पहले ही करेक्ट कर देंगे तो रिपेयरिंग हमें कम से कम करनी पड़ेगी। इसके बाद keep employee happy and comfortable. Preventive maintenance आराम से किया जाता है, वहाँ पे कोई इमरजेंसी कंडीशन नहीं होती है और फटीग भी ऑपरेटर्स को या फिर कोई भी जो वर्कर्स होते हैं उनको कम होता है। क्योंकि यहाँ पे देख सकते हैं आ, जब भी हम preventive maintenance करते हैं तो उससे हमारे जो कॉस्टली वर्क डिस्ट्रप्शन होते हैं वो अवॉइड हो जाते हैं। उसके बाद address issue before they become urgent. Issue के अर्जेंट बनने से पहले हम उनको एड्रेस कर लेते हैं, क्योंकि अर्जेंसी में बहुत ज़्यादा इमरजेंसी कंडीशन उत्पन्न हो जाती है तो उससे एम्प्लॉय भी अनकंफर्टेबल हो जाते हैं। तो अगर हम preventive maintenance करते हैं तो एम्प्लॉय का मोराल अच्छा रहता है, हैप्पी वर्क प्लेस बनता है। दोस्तों मैं preventive maintenance के डिसएडवांटेजेस की बात करूं तो preventive maintenance के डिसएडवांटेज होते हैं कि इसमें कॉस्ट लगती है, क्योंकि इसमें हाई मैन पावर लगती है और एग्जीक्यूटिव भी लगते हैं, क्योंकि हमें प्लान करनी होती है टास्क लिस्ट, उसके बाद मैन पावर अलॉट करनी होती है जो भी टास्क लिस्ट परफॉर्म करने के लिए। साथ साथ इसमें टाइम भी ज़्यादा लगता है, क्योंकि हमें जब एक्टिविटी पूरी प्लान करनी होती है और पूरी परफॉर्म करनी होती है तो उसमें टाइम भी जाता है और एनर्जी भी जाती है। और ओवर मेंटेनेंस कभी कभी ये होता है कि अगर हमने preventive maintenance की सपोज ज़्यादा कर रहे हैं या फिर मेंटेनेंस बार बार कर रहे हैं तो ओवर मेंटेनेंस भी हो जाती है। उसकी वजह से भी अगर कहीं ना कहीं पीएम में कुछ कमी रह गई तो हमारे इक्विपमेंट की अप टाइम को भी ये इम्पैक्ट करता है, क्योंकि कई बार जो हम एडजस्टमेंट करते हैं या जो भी हम टास्क परफॉर्म करते हैं वो अच्छे से नहीं हो पाती हैं और उससे हमारे इक्विपमेंट कभी-कभी उसका डाउन टाइम और बढ़ जाता है। तो ये सब चीज़ें डिसएडवांटेज होती हैं। उसके बाद लाइफ साइकिल और अप टाइम एनहेंस की बात करूं तो दोस्तों preventive maintenance काफ़ी हद तक अप टाइम को एनहेंस कर देता है। अगर आप अच्छे से परफॉर्म करो तो आप 99.9% की एफिशिएंसी यहाँ पे या अप टाइम यहाँ पे प्राप्त कर सकते हैं preventive maintenance के द्वारा। और दूसरा बात करूं इक्विपमेंट लाइफ साइकिल की, तो preventive maintenance करने से लाइफ साइकिल इंप्रूव हो जाती है। जो लाइफ साइकिल का टाइम स्पैन है वो बढ़ जाता है। इक्विपमेंट लाइफ साइकिल होती है कि इक्विपमेंट को जब से आपने लगाने का प्लान किया और उसको डिस्पोजिंग तक, इक्विपमेंट के डिस्पोज तक आपका जो पूरा टाइम होता है वो इक्विपमेंट की लाइफ साइकिल होती है। तो डेफिनेटली अगर पीएम करेंगे तो अमाउंट्स आपके कम हो जाएंगे, रिपेयर्स कम हो जाएंगे।